Welcome to Cyber Kids. पहले मैं सब पेरेंट्स को धन्यवाद करूँगा जो हमारे चैनल में आज ये वीडियो देख रहे हैं। तो ये जो चैनल है Cyber Kids, इसमें हम बच्चों के लिए कंप्यूटर का क्लासेस अपलोड करने वाले हैं। सो हम रिक्वेस्ट करेंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे पेरेंट्स को भी ये चैनल शेयर करिए। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए और कंप्यूटर के ऊपर बैठकर हो या आपका मोबाइल यूज़ कर रहे हो तो आप प्लीज़ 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 हमें कमेंट करिए। सो, जैसा कि हमने बोला कि ये Grade 1 का कंप्यूटर का क्लास के ऊपर वीडियो है। सो, पहले सब्जेक्ट शुरू करने से पहले हम हमारा कंटेंट्स जो है उसे हम आपके साथ शेयर करेंगे, जैसे कि आपको पता चले कि हम क्या-क्या चीज़ कवर करने वाले हैं हमारा वीडियो में, ठीक है। सो, ये सब हमारा कंटेंट्स है। पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, Cyber Kids. So grade 1 computer class में आपको पढ़ाया जाएगा कंप्यूटर ए स्मार्ट मशीन, जिसमें बच्चों को पता चलेगा मशीन्स क्या होता है, कैसे कंप्यूटर को हम स्मार्ट मशीन बोलते हैं और क्यों बोला जाता है, why a computer is a smart machine. Second chapter है आपका पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। सो जिससे कि बच्चे को पता चलेगा कंप्यूटर में क्या-क्या पार्ट्स है, जैसे कि इनपुट डिवाइसेस क्या है, आउटपुट डिवाइसेस क्या है, ठीक है, और क्या एडिशनल डिवाइसेस लगे हैं कंप्यूटर के साथ अटैच हैं, सीपीयू क्या है, वो सारा चीज़ आपका बच्चे को पता चलेगा। फिर नेक्स्ट चैप्टर में आ जाएगा जो कि चैप्टर 3 है, यूजेस ऑफ कंप्यूटर, और इसमें कंप्यूटर का यूज़ कौन सा फील्ड में हो रहा है वो हम डिस्कशन करेंगे। और सभी चैप्टर में हम एक्सरसाइज करने वाले हैं, उसका एक वर्कशीट भी हम शेयर करेंगे। सो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और दूसरे पेरेंट्स के साथ भी इसको शेयर करिएगा। नेक्स्ट फोर्थ चैप्टर है यूजिंग ए keyboard. Keyboard के बारे में रहेगा ये चैप्टर, पूरा ज्ञान मिलेगा कीबोर्ड के बारे में। Next chapter is using a mouse. Mouse का क्या यूज होता है, how to hold a mouse, mouse different actions of mouse. फिर उसके बाद आ जाएगा फन विथ टक्स पेंट, जिससे बच्चों को बहुत सारा ड्राइंग करने का मिलेगा टक्स पेंट के ऊपर। हम इसमें पूरा टक्स पेंट कवर करेंगे, जिससे कि बच्चों को कोई भी परेशानी नहीं होने वाला है स्कूल में।
Using computers the right way, जिससे कि बच्चों को पता चलेगा how to use the computer in computer lab और how to deal the computer, so that इससे कि जैसे कि परेशानी नहीं हो कोई भी बच्चे को। ये बेसिकली सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के बारे में है, क्या हमको पालन करना पड़ेगा जैसे कि कंप्यूटर के सामने हम जब रह रहे हैं, जैसे कि मॉनिटर के पास क्लोजली नहीं बैठना है, कीबोर्ड को जेंटल बिहेवियर से कीबोर्ड को की को एंट्री करना है, ये सब चीज़ रहेगा उसमें। स्टोरेज डिवाइस के बारे में रहेगा अंत में चैप्टर 8, जिससे कि पता चलेगा क्या-क्या चीज़ हो सकता है जिससे हम हमारा जो कंप्यूटर के ऊपर बना बनाया डाटा है, जैसे कि आपने मान लो कोई ड्राइंग बनाया कंप्यूटर के ऊपर, उसको आप कैसे और कहाँ पे सेव कर सकते हो, ये सब पता चलेगा आपको स्टोरेज डिवाइस में। फिर उसके बाद हम साइबर ओलंपियाड के बारे में भी बहुत सारे क्वेश्चंस अपलोड करेंगे। तो आज का जो वीडियो था ये Cyber Kids school Cyber Kids का जो हमारा चैनल है उसका पहला वीडियो था। सो हम आशा करते हैं आपसे ढेर सारा प्यार। So thank you, thanks for watching. Channel पे बने रहिएगा और हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्यूटर ए स्मार्ट मशीन से शुरू करेंगे। धन्यवाद।